नमस्कार आप सभी को मेरा नाम खुश्बू एंड वेल्कुम टू माई चैनल माई गार्डन सेंटर लाइफ आज इस खुबसूरत से प्लांट के बारे में हम बात करने वाले हैं यह मेडिटेरियन रिजिन से बिलोंग करता है और इसका साइंटिफिक नेम नीरियम ओलियंडर है जिसको हम कनेर या फिर ओलियंडर के नाम से भी जानते हैं यह एक पर्मानेंट फ्लारिंग प्लांट होता है जो समर्स के टाइम पे बहुत अच्छी फ्लारिंग करता है विंटर में डॉर्मेंसी में रहता है यह प्लांट बट समर्स में काफी अच्छी फ्लारिंग करता और यह एक बहुत ही खुबसूरत सा और्नामेंटल प्लांट है जो हम लेंड्सकेपिंग के लिए काफी जादा यूज करते हैं इसकी हाइट काफी अच्छी चली जाती है यह साथ से 20 फीट तक ग्रो कर जाता है ट्री की तरह है बट आजकल इसकी हाइब्रिड वराइटी इस जो शोट ट्री की तरह ग्रो करती है तो अगर आप जादा हाइट नहीं चाहते अपने प्लांट की तो आप वो प्रीफर कर सकते हैं और यह एक पैट फ्रेंडली प्लांट नहीं है आप तब इसकी लीव को तोड़ते हैं तो एक वाइट कलर का सैप निकलता है जो की टॉक् साइज की तो जैसे की आप देख सकते हैं कि यह 6 इंच के नर्सरी वैग में लगा हुआ है तो इसको जादा बड़ा पोर्ट साइज नहीं चाहिए अच्छी फ्लारिंग के लिए आप 8-12 इंच के पोर्ट में लगाएं इसको तो यह काफी अच्छी फ्लारिंग करेगा दू और उतनी ही हेवी फ्लारिंग करेगा तो इसको सनलाइट अच्छी से दें यह इसकी में रेक्वाइर्मेंट है अब बात कर लेते हैं वोटरिंग की तो यह एक डाव टोल्रेंट फ्लांट होता है अगर आप इसको पानी नहीं भी देंगे तो यह सर्वाइव कर जाएगा ल और बस यही कुछ चोटी चोटी बाते हैं जो आपको याद रखनी है और इसको विंटर्स में आप और से बचाएं और से बहुत जल्दी खराब होता है यह पोधा तो विंटर्स में इसका थोड़ा सा धियान रखने की जरूरत है बाकी अब बात कर लेते हैं इसके फर्टि इंच के पोट में है तो और बनाना फील फर्टिलाइजर भी इसके लिए काफी अच्छा रहेगा तो आप वह भी बना के डाल सकते हैं मैं अपनी पहली वीडियो में बता चुकी हूँ कि बनाना फील फर्टिलाइजर कैसे बनाए तो आप जरूर वह देख सकते हैं और उसक अब फ्लार्स पॉलिनेट हो जाते हैं तो सीट होर्स डवलप करते हैं तो वह सीड मैच्छ होने के बाद आप उनसे भी इसको बहुत प्रोपागेट कर सकते हैं और आप बात कर लेते हैं कि कोई डिसीज वगेरा तो नहीं लगती है इस पे तो इसमें लीव स्कॉर्च और क कार्लिक वोटर का भी यूज कर सकते हैं वो भी काफी अच्छा रहेगा इसके लिए और इसको कोई स्पेशल सोयल की जरूरत रही होती आप नोर्मल गार्डन सोयल में 20% वर्मिकॉप बोस्ट एड़ करके उसमें इसको लगाएं तो यह काफी अच्छा चलेगा बस यही कु सब्सक्राइब करें और बागी ऐसी वीडियो के लिए इस चैनल को देखते रहें थैंक्स फॉर वाच्छुट